लांबा समय पहला एक कठियारो तेना बे बाढ़ को हनसेल अने ग्रेटिल साथे जंगलनी बाजुमा नाना घर मा रहतो हतो हनसेल स्मार्ट होश्या छोकरो हतो अने ग्रेटिल एक शर्मार अने डरपोक छोकरी हती तेनी बीजी पतनी वारम वार तेना बाढ़को साथे खराब व्यवार करती अने कायम कठियाराने पज्योणी करती आपणा माटे घर मा पूर्तु भोजन नती खावा माटे घणा बधा लोको छे आ बन्ने बाढ़को थी चुटकारो मेडवोत जहिये नहीं तो आपणे मृत्यु पामशु तेने खुलासो करियो तेने तेनी पतनीनी कपट भरी योजनावनो विरोथ करियो पंड तेनी वाद सामढ़ी नई हेंसल ने ग्रेटल तेमनी वाद चीच सामढ़ी अने अखी रात तेओ रडता रया एक दिवस, पिताये परिवारना गुजारा माटे पैसा कमावा शेर जवू पड़िव। दूस्त माताने बाढकोने जंगलमा लई जवानी तक मड़ी अने तेमने जंगलमा एकला छोड़ी देवा मांगती हदी। पीजे दिवसे, सवारे माता हंसिल अने ग्रेटेल ने बुलावे छे, अने उत्सा पूर्वक कहे छे, तैयार रहो मना बाढको, आपड़े पिकनीक पर जवनू छे। ते बनी शके इटली प्रेमार बनवानी कोशिश करे छे, जेथी बाढको तेनी योजना विशे जानी न ज जाए, ते बिस्किट अने ब्रेट साथे बैक पैक करीने ग्रेटेल ने आपता कहे छे, मारी नानी ग्रेटेल, आ बैक पकर आपड़े जंगल मा खाई शू। ते आनन्थी घर ने ताडू मारे छे, अने तेओ जंगल तरफ चालता थाई छे, हंसिल पासे सफेद पत्थरों विशार संग्रे हातो, जे ते दरेक जग्याए लई जतो हातो, अजाने हंसेल सफेद पत्थरों रस्तामा मुक्तो गयो। तेमनी सावकी माए एनाथी कहिऊ। आ पिकनिक माटे सारी जग्या लागे छे, तमे बनने अहिया सुई जाओ, त्या सुती हूँ तमारा बनने माटे ताजा फ़र लई आऊचू। तेने तेमने एकला छोड़ी दिदा, हैंसेल अने ग्रेटेल एक मोटा जाड नीचे बेठा, अने थोड़ा बिस्किट खादा, अने रमत रम्या। समे पसार थायो, अने शान पड़ी गया। ग्रेटेल चिंता करे छे, कि तेमनी माता हजी सुधी तेमने पाचा लेवा नथी आवी। तेमनी सावकी माए हंसेलने रस्ता माँ पत्थर मुकता जोयो हतो, अने ते जानती हती के बनने खूब होश्यार छे, अने तेओ पत्थर ना वड़े घरे पाचा फरी शके छे, एटले तेने रस्ता माती दरेग पत्थर जे हंसले मुक्या हत्दा, ते उठावी लिदा, अन में रस्ता माँ सफेद पत्थरों मुक्या छे, अने ते अपनने चंदर ना अजवाळामा घरे लेई जेशे जयरे रात पड़ी गई, तेयरे जंगली प्राणियों ना भयानक अवाज नो पड़गो, तेमनी आसपास पड़वा लागयों, तेओ डरी गया, पन तेओ चंदर ना प्रकाश नी रहा जोई, अने तेओ पोता ना सफेद पत्थरों जोईने खुश थया, पत्थर चंदर प्रकाश मां चमकी रहा हाता, तेओ पत्थरों ने अनुसरी ने चालवा लागया, पर तेओ ने खबर नो ती, कि तेमनी सावकी माय पत्थर खोटा रस्ता तरफ मुकिया छे, हनसेले आत्म विश्वा साथे कईयू, तेओ टुक समयमा ठाकी गया, अने तेओ पोता ना घरती जरा पर नजीक नोता पोचिया, तेओ एक जार नीचे बेसी गया, किमकि तेमनी आसपस घणा जुगनू उड़ी रहा हाता, अने नाची रहा हाता, तेओ चंद्र प्रकाश अने जुगनू समक्ष अश्चरी थी बेठा हाता, अने सुई गया, रात पसार थे, अने तेओ सवारे उंग माथी उठिया, अने तेओ ए खूप सुन्दर रंग बिरंगी पतंग्यू जुईू, तेओ एक बिजा तरफ खुशीती जोई रहा हाता, अने हस्या, थोड़ी शणो माटे तेओ भूली गया हाता, कि तेओ भूख्या छे, अने रस्तो भूली गया छे, तेओ पतंग्या नी पाचर चालवा लागया, अने रमवा लागया, अने जल्दी तेओ एक विचित्र घर तरफ पहुची गया, तेओ चोकलीट, केंडी, जे शता, अने तेओ पोताने स्वादिस्ट वानगियों खावाती रोकी शक्या नई, आतो स्वप्ण नगरी जेऊ छे, ग्रेटेले कहियो, तेओ एक घर नो दर्वाज जोयो, अने विच्चारियो, कि तेओ अंदर जईने वधूपण खाई शके छे, अने रमी शके छे, तेओ दर्वाजे थी अन्दर प्रवेश्या, एक बनने एक सुन्दर स्ट्री ने जोय, जे भोजन बनावी रही हती, तेओ तेने मढिया, ते स्ट्री खूप सारी अने उदार देखाती हती, गुट आफ्टर उन, माई डिया लेडी, हंसिल अने ग्रेटे ले, ए सुन्दर स्ट्री ने बूलावी, आमी घंडो रस्तो भूली गया छे, तमें रस्तो शोध्वामा अमारी मदद करश्यों, ते इस्ट्री तेमनी तरफ दयाथे जूवे छे, अने माथू हलावे छे, ते रेवामा मजह आउशे, ते भाड़को खूब खूशाता, सुन्दर स्ट्री ए, तेमना माटे स्वाद्धिस्ट भोजन बनावियू, हंसिल अने ग्रेटेले विच्चारी उनोतु एउ, तमें बनने खूब कमचोर अने पात्रडा छो, उतमने खवड़ाविश अने अवास सामभडियो, ए अवास तरफ गई, अने तेने जोयू, कि ए सुन्दर स्ट्री एक क्रूर चुडेल हती, जे तेमने मारीने खावाने योजना बनावि रही हती, सुन्दर स्ट्री स्वादिस्ट भोजन तंद्रुस्ट बनावा माटे पिरस्ती हती, केमके ए हंसिल अन ग्रेटेलने तंद्रुस्ट भोजना रूपमा खाई शके, चुडेलने खबर नोती, के ग्रेटेल तेने जोय लिधी छे, अने ग्रेटेल थाथर्ती हती, आगली सवारे, जयारे बाढको उठिया, त्यारे तेवने लागियू, कि वस्तुओ अलक छे, तेबल उपर भोजन अने तेमना माटे कोई सुविधापन नोती, ग्रेटेले जे गई राते जोयू हतु, ते हनसेले नोतु जोयू, जयारे तेने हनसेले कहवानू विच्चारियू, के ते इस्त्री चुडेल छे, ते दर्मियान चुडेल आवीने बाढकोने कहे छे, के घरमा भोजन बनावा म माटे पूर्ता लाकडा न थी, एटले ते इमना माटे भोजन नहीं बनावी शके, इस्त्री ये हनसेलने कहिऊ, बेटा, तु नजीकना जंगल माथी लाकडा लयाविश, तो हूँ आपणा माटे भोजन बनावी शकू, त्या सुधी हूँ अने ग्रेटेल बद्धी तैयार करिये छिए, हनसल जडब्धी मानी गयो, स्रीये एने एक कुलहाडी आपी, अने ते खुशी ती घर नी बार निकडी गयो, ग्रेटेल ने खबर हती, कि ये कईक बराबर नोतु, अने ए डरती हती, इटले जे ते इस्त्रीये कहिऊ, ए तेने करिऊ, केमकि इस्त्री ने तेन डर थी जान ना थाई जाय, जे वो हनसल जंगल तरफ जतो हातो, त्यारे तेने घर नी पाचर जान नी डारीयो नो ढगलो जोयो, ते होश्या छोकरो हातो, अने तेने ख़याल आवी गयो, कि कई तो खोटू छे, तेने बारी माथी जोयो, अने अच्चानक तेने चुडेल असली रूप जोयो, जेते ग्रेटेलने बतावी रही हती, हंसे ले कोई अवाज ना करियो, अने ते सावचेत रही हो, कि चुडेलने तेनी हाजरी नी जान ना थाए, हंसे ल विचारी रही हो हतो, कि ते जल्दी शू करी शके, अने पोतानी बेनने केवी रिते बच्चावी शके छे, ते दर्मियान तेने चुडेलने ग्रेटेलने कहता सामढ़ी, किचन मा जाएनी ओवन चालू कर? ग्रेटेलने चुडेलनी वाद सामढ़िया वगर बीजो कोई रस्तो नोतो, थोड़ा समय बात चुडेलने ग्रेटेलने कही हो, जा, जाएने जो के ओवन बरावर स चुडेल ने लाग्यू के ग्रेटेल केटली मोर्ख छे। अहीं आओ, चोकरी, हुँ तने शिक्फू छू। तेने कईयू, हनसेल चे बाहर हतो, ए बद्धुत चुई रहे होतो। तेने थायू, क्या एक मात्र तौक छे। जेवी चुडेल ओवन तरफ गई, ते समय हनसेल चुप चाप चुडेल नी पाचड गयो। अने जेम चुडेल ओवन ने तपासव नीचे नमी, त्यारे हनसेल तेनी तरफ दोड़ियो। अने तेने ओवन मा धक्को मारियो। अने ग्रेटेले जल्दी थी ओवन नो दर्वाजो बन करी दितो अने ताडू मारे थीतु ते चुडेल ओवन मा बढ़ी गई हंसेल अने ग्रेटेल एक बिजाने बेटी पड़िया अने जे थयू तेना उपर तेमने विश्वास नोतो अने तेओ हवे सुरक्षे थाता तेओ चुडेलना रुम्म घया अने तेमने जोईने अश्चरिय थयू के चुडेल पासे कितली संपत्ती अने कीमटी रतनो हाता तेवो ये पोतानी बैग मा जिटली भरी शका इटली समपती भरी लिदी अने घरनी बार निकडी गया अने तेवो भागता भागता पोताने घरे पोची गया हंसे लले ग्रेटेले तेमना पिताने घरनी बार बेठा जोया ते खूब दुखी औने उदास देखाता था तेओ तेमनी तरफ दोडी ने गया अने तेओ एक बिजाने भेटी पड़िया बाड़कोंने जे अनुभव थयो हतो ते बद्धू तेमने पिता ने कहिऊ पिताजी खूब गुस्से थया अने तेनी पत्नी ने कहिऊ कि ते घरे थी चाली जाए जेवी ते गई तेमने बाड़कों तेमना पिता ने चुडेलनों खजानों बतावियो ते पच्छी तेओ बधा चिंता वगर खुशी थी रेवा लागया